इस वीडियो में मैं आपको दो तोते की एक ऐसी कहानी बताऊँगा जो आपके जिन्दगी के सोचने के नज़रियों को बिल्कुल बदल के रख देगा और आपको काफी दाधा इंस्पायर भी करेगा तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरू देखना तो लैट्स बिग से देख भाल भी करता था वो तोता भी उसके साथ बड़े मज़े से रहता था करो शुबह होते जहीं उसे नास्ता मिल जाता था रोज की पर दोटा भी सोचता था कि अब तो लाइफ सेट है उसे जिन्दगी का सब ऐसो आरा मिलता था लेकिन एक दिन इसा आया जब किसी व दूनना आता और नहीं उसे घोसला बनाना आता था और नहीं उसे खाना धुनेना आता था और इसी तरह धीरे धीरे बिना खाने पीने और घोसले के ना होने के चलते वो मर गया क्योंकि वो बच्पन से ही एक पिंजणे में रहता था उसे बिना कुछ किये टाइम पर खाना प पाला था कई किलोमेटर दूर से चावल का एक तुकड़ा लेकर वह अपने बच्चे यानि उस तोते के मूँ में डालते थी ताकि उसका पेट भर सके और इसी संघर्स के साथ वो धीरे धीरे बड़ा होने लगता है और एक दिन जब उसके पंख आ गए उसकी मा ने उसे उस और जब वो तोता गिरने लगा तो जोर से अपना पंख फर्फाराने लगा और उन्हें लगा और इसी तरह उसने अपना खाना पीना खोजना सीख लिया था अपना खुत का घोसला भी बना कर रहने लगा तोले आसमान में आजजादी से हर जहां आ जा सकता था एक लाइप में सर्वाइप नहीं कर पाया वहीं दूसरा तोता जो एक खुले आकास और जंगल में रहने वाला तोता था जिसने समय रहते अपने लाइप में अपनी जिम्मिदारियों को समझा और कभी दूसरों पर आसृत नहीं था और हालात कुछ भी हो और कोई भी प्रॉब् कुछ भी अच्छी किया है आप उसे से संतुष्ठ हो और आप अपने लाइप में कुछ बड़ा करना नहीं चाहते हो बस लाइफ कैसे भी करके कमफर्टेवली निकल जाए और आज आपके पास होंडा सिटी है तो आपने कभी औरी के बारे में सोचा ही नहीं और अगर आप आपके पास मर्सडीस है तो आपने कभी फरारी के बारे में सोचा ही नहीं इसलिए आज आपके पास जो कुछ भी है उसे संतुष्ठ मत होई है हमेशा कुछ बड़ा सोचिया कुछ बड़ा करने का प्रयास करिए ने कमफर्ट जोन से बाहर निकलिए इसलिए यह आपको डि तोते की तरह ने बच्मंस देए अपने लाइफ में संघर्स करके आज खुले आकास में उल रहा है वो अभी स्वतनतरता से और चोईस आपका है कि आपको कैसा बनना है अगर आप चाहते हो कि मैं आपके लिए कमफर्ट जोन से बाहर निकलने के कुछ टिप्स बताओ तो पॉलो करना मत बुलना तक तक के लिए चलता हो बाबाए भी सकते हैं